हमारे माँ बाप हमें बचपन में शहजादों की तरह पालते हैं, सभी कोई को, लड़का हो या फिर लड़की हो। इसलिए हमारा भी फर्ज बनता है कि उनके बुढ़ापे में ना उनको बादशाहों की तरह हम रखें। बहुत बड़ी बात है, इस पर आप सभी अमल करिएगा जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं, और अपने आप को इतना काबिल बनाइए अपने मेहनत के बलबूते पर, ताकि आपके मम्मी पापा को बुढ़ापे में किसी चीज का कमी ना हो। ठीक है, रात दिन बस इसके बारे में सोचिए, मंजिल तो खुद आपके पास चलकर आएगी। सच्चाई बता रहा हूं, डायलॉग नहीं, सच्चाई बता रहा हूं। ठीक है, अगर जिस दिन ना आप सुबह शाम बस इसके बारे में सोचना स्टार्ट कर दिए ना, तो मेहनत तो आप साथ में करेंगे ही करेंगे और मंजिल आपको दिखाई देगी। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल पे जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा, ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, एक बात मैं बोल दूं, आप सभी हमारा एप्लीकेशन जो है success key98 गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप सभी वहां से उस एप्लीकेशन के ऊपर किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, या फिर बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो, किसी का भी एग्जाम हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी सेकेंड मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और आप सभी को पता है कल से एसएससी सीजीएल का एग्जाम है, यानी तीन तारीख का एग्जाम है कल से। और मैं आपको पूरा रिव्यू दूंगा और जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो सारा क्वेश्चन मैं आपको अपने चैनल पर कराऊंगा भी, ठीक है। और उसके पहले क्लास के टाइमिंग को एक बार आप सभी देख लेना, क्योंकि आज मंडे है तो क्लास जाहिर सी बात होगी। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का पहला प्रश्न है, सरकार किस वर्ष तक दूध की क्षमता की बात कर रहा है इंडिया में, वो टोटल जो है वो दुगुनी हो जाएगी, कब तक, किस वर्ष तक? तो पहले आप कुछ इंफॉर्मेशन सुन लो पहले क्वेश्चन से। आप सभी को पता है पूरे विश्व भर में सबसे ज्यादा जो दूध उत्पादन होता है वो होता है हमारे इंडिया में, सबसे ज्यादा। एक पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफी बार बना है कि सबसे ज्यादा दूध कहां पर होता है, तो वो होता है आपके इंडिया में। और इंडिया के किस राज्य में, तो वो भी लिख लीजिए आप, उत्तर प्रदेश। तीसरा क्वेश्चन आप यहां पर यह निकालना कि वर्ल्ड मिल्क डे यानी विश्व दूध दिवस कब मनाते हैं, तो वो मना-, मनाया जाता है आपका एक जून को, ठीक है। ये तीन पॉइंट आप याद रखना। और सरकार का कहना है 2025 तक जो है ना दूध की क्षमता जो है वो डबल हो जाएगी। अभी वर्तमान में इंडिया में कितना दूध होता है, तो तिरपन मिलियन टन, ठीक है, कितना, तिरपन मिलियन टन होता है। लेकिन सरकार का कहना है 2025 तक ये आंकड़ा बढ़कर चला जाएगा 108 मिलियन टन तक, जो बहुत बड़ी बात है। दोगुना टारगेट रखा गया है सरकार के तरफ से, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा 2025 तक, ठीक है। और सबसे ज्यादा दूध कहां पर होता है? तो इंडिया में, हमारे भारत में, वो भी कहां पर? उत्तर प्रदेश में। और विश्व दूध दिवस कब मनाते हैं? तो वो मनाया जाता है आपका 1 जून को, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि मिक्की राइट, जिनका निधन हो गया है 85 वर्ष की आयु में, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? आपको मैं बता दूं ये बहुत बड़े क्या थी, ये गोल्फर, ऑप्शन नंबर आपका बी, गोल्फ खेला करती थी। और ये किस देश से थी आपके एग्जाम में ये भी पूछ देगा, तो ये थी आपकी यूएसए यानी अमेरिका के, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, बिजली विभाग के लिए प्रदर्शन विनियमन अधिनियम लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है, ये आप सभी को बताना है। और वो राज्य है आपका उत्तर प्रदेश। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, क्योंकि ये पहला राज्य बन गया है जिन्होंने परफॉर्मेंस रेगुलेशन एक्ट जो है वो पास किया है। अब इसके अंदर क्या है, देखो जितने भी बिजली विभाग के जितने भी कर्मचारी है ना, वो अपने ग्राहक को पूरी अच्छी तरह से सुविधा दे ताकि ग्राहक को कोई भी प्रॉब्लम ना हो, उनका शिकायत टाइम पर लॉन्च जो है वो दर्ज किया जाए, उनके समिद, उनके जो भी उनका प्रॉब्लम है उनको जल्दी सॉल्व किया जाए। इसको लेकर ये एक्ट पास किया गया है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। और एक बात, अगर मान लो आपके यहाँ लाइन चली जाती है, लाइट चली गई या बिजली को लेकर कोई प्रॉब्लम है और आप कंप्लेंट करते हैं, अगर वहां से देरी होती है, अगर एक दिन भी देरी होती है तो उल्टा ग्राहक को 50 रुपए फाइन देने पड़ेंगे। किसको? ये ग्राहक नहीं देगा, ग्राहक को मिलेगा 50 रुपए उल्टा, ठीक है। तो ये नजर में रखा गया है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, ताकि बिजली को लेकर जो है वो पूरी अच्छी सेवाएं जो है वो ग्राहक को दी जा सके, इसीलिए एक्ट जो है वो पास किया गया है। और ये पहला राज्य बन गया है जिन्होंने प्रदर्शन विनियमन अधिनियम लागू करने वाला, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। कैपिटल तो वो है लखनऊ और वहां के राज्यपाल है आपका आनंदीबेन पटेल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस कंपनी ने 500 करोड़ रुपए के निवेश के लिए कर्नाटका सरकार के साथ एक समझौता जो है उस पर डील साइन किया है? तो 500 करोड़ रुपए के लिए कर्नाटका राज्य सरकार का डील साइन हुआ है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के द्वारा, यानी आईओसी के द्वारा, ठीक है। और एक बात और, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के सीईओ कौन है? तो आप बोलेंगे शंकर चक्रवर्ती। और कर्नाटका की बात करें तो वहां के सीएम कौन है? येदियुरप्पा साहब, राज्यपाल वजुभाई वाला। और कैपिटल आपका क्या है? तो वो है आपका बेंगलुरु, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ऑस्ट्रेलिया ने भारत के नए उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया है, ये आपको बताना है। Who has been appointed by Australia as the new high commissioner to India? Australia के द्वारा नियुक्त किया गया है भारत में उनका एक नया उच्चायुक्त, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका बैरी ओ फेरल, ऑप्शन नंबर आपका सी, जो आप फोटो में देख पा रहे होंगे, यही है आपके बैरी ओ फेरल। और एक बात, अगर मैं बात करूं आप सभी का किसका, ऑस्ट्रेलिया को लेकर, तो ऑस्ट्रेलिया कैपिटल क्या है? तो सभी को पता है कैनबरा। मुद्रा क्या है? ऑस्ट्रेलियन डॉलर। और पीएम कौन है वहां के? तो स्कॉट मॉरिसन जो है वहां के प्रधानमंत्री है। कहां के? ऑस्ट्रेलिया के। अगला प्रश्न हमारे सामने है, प्रधानमंत्री आवास बीमा योजना के कार्यान्वयन की समीक्षा पर राष्ट्रीय सम्मेलन का चौथा संस्करण किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? और ये किया जा रहा है आपका उदयपुर में, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, हिंदी ने 615 मिलियन बोलने वालों लोगों के साथ दुनिया में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषाओं में कौन सी रैंक हासिल की है? यानी अगर बोला जाए आप सभी को इस धरती पर हिंदी बोलने वाले लोगों की संख्या क्या है, तो आप बोलेंगे 615 मिलियन। ये आप डाटा याद रखना, एग्जाम में आपसे डायरेक्ट डाटा पूछ देगा कि हिंदी बोलने वाले लोगों की टोटल संख्या क्या है अभी तुरंत रिपोर्ट के अनुसार, तो आप क्या बोलेंगे 615 मिलियन, ठीक है। और इसी के साथ जो है पूरे इस धरती पर वर्ल्ड में जो है हिंदी बोलने वाले लोगों का रैंक क्या है, वो है थर्ड, यानी तीसरे नंबर पर हिंदी को स्थान दिया गया है, यानी सबसे ज्यादा लोग हिंदी बोलते हैं तीसरे नंबर पर। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि पहले पर कौन है भैया, तो पहले पर है आपका नो डाउट अंग्रेज, यानी कि इंग्लिश, तो इंग्लिश पहले पर है। और दूसरे पर कौन है, तो दूसरा पर है आपका चाइनीज, दूसरे पर चाइनीज, पहला पर इंग्लिश और तीसरे पर आपका हिंदी 615 मिलियन लोगों के साथ। अगला प्रश्न हमारे सामने है, केंद्र सरकार ने 2030 तक उच्च शिक्षा में सकल नामांकन अनुपात को प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। कितना का लक्ष्य रखा गया? तो 50%, option number D. The union government has set a target to achieve 50% gross enrolment ratio in higher education by 2030। अगला प्रश्न हमारे सामने है और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। नोएडा में इंजीनियरिंग और इनोवेशन हब स्थापित करने के लिए कौन सी कंपनी भारत में तीसरी ऐसी सुविधा है, और वो कंपनी कौन है? तो वो है आपका माइक्रोसॉफ्ट, ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2020 एशियाई युवा जूनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप किस देश में आयोजित की जा रही है? और ये किया जा रहा है आपका उज्बेकिस्तान में, ऑप्शन नंबर आपका सी। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है, आपको इसका करेंसी यानी कि मुद्रा, यहाँ कैपिटल यानी कि राजधानी और यहाँ के राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट, ये तीन चीज के बारे में आपको कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 2 मार्च का, और इसका पूरा PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और एक बात बोल दूं कि जो रात को साढ़े ग्यारह बजे वाला करंट अफेयर क्लास का रिवीजन चल रहा है ना, जो आप सभी बहुत पसंद कर रहे हैं, उसके छह महीने का PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप सभी एक बार वो भी Download कर लीजिएगा। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का दो पार्ट ऑलरेडी जो है वो हो चुका है, ठीक है। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।